लो फ्रेंस वेल्कम टू एमम लव चैनल आज का हमारा वीडियो है कि एलोवेरा जेल है वो इसके क्या क्या यूज आते हैं किसली फाइदे मन है ये तो इस बार मैं आज को बताऊंगी एलोवेरा जेल में हल्दी मिलाकर आप गरम कीजिये उसे और ठंडा होने पर दर्द वाल जेल और सहद मिलाकर आप जलीवी तवचा पर लगाएंगे तो उससे लगाने से आपका जो गहीं पर घाव होता है वो जल्दी बरता है और जो घाव के निशान होते हैं वो भी चले जाते हैं तो आपके चैरे पर भी अगर दाग दब्बे होंगे तो भी चले जाएंगे औ और कहीं से भी आपको गाव हो रहा है तो आप अलोवेरा जेल लगा लीजिए क्योंकि ठंडा होता है अलोवेरा जेल और बहुत जल्दी गाव को बरता है और निशान भी चले जाते हैं अलोवेरा में मुझूद विटमिन्स और मिनरल फंगल और वायरल इंफेक्शन से बचाते हैं आपको तो अलोवेरा जेल सभी को पीना चाहिए सुबह रोज अपने डाइट में सामिल करना चाहिए अलोवेरा जूस को नेक्स्ट है एक चमच आप अलोवेरा जेल में खाली पे जलन होती है तो उसमें बहुत फाइदे मन रहेगा आपके लिए तो रोज आप खाली पेट खाईए जूस पी लीजिए यह भी फाइदे मन रहेगा आप खा सकते हैं या फिर आप जूस पी सकते हैं जूस पीना बहुत आसान होगा यूंकि आपकी यूरीन इंफेक्शन यह एंटिबायोटिक भी है और पान की कमी भी पूरी करता है तो यह उससे वाइरल या यूरीन इंफेक्शन से भी बचाता है ऐलोवेरा जूस है वे वक्ति को रोज पीना चाहिए यह बहुत फाइदे मन होता है एक्षस रगते के लिए अपनी डाइट में सामिल करना चाह यह इसको भी पीना चीए ऐलोवेरा जेल है वो आपकी तुचा को कोमल बनाता है चमकदार बनाता है आपके अगर कील मुहासरे दाग दब्बे यह हो गए है तो आप ऐलोवेरा जेल को रोज लगाईए इससे आपकी स्किन के वो दाग दब्बे मिट जाएंगे बिलके आप रोज रात को अलोवेरा जेल लगाके सूते हैं तो आपके यह चैरे पर चमक लाता है और अप फैशिल की तरह काम करता है आपकी स्किन पर क्रीम की तरह इसको रोज रात को लगाएकर सोईए यह बहुत ही अच्छा है चैरे के लिए बालों के लिए भी बहुत अच्छा होत तो आप इसको अगर आप लगाएंगे तो आपकी बालों को ट्रीक करने की ज़रत नहीं है आपको सॉफ्ट बाल रहेंगे चमादार बाल रहेंगे तो फ्रेंट्स यह था मेरा वीडियो के क्या-क्या उप्योग आते हैं यह किस तरह काम करता है तो आपको वीडियो पसंद आपको प्रेंट्स में शेयर कीजिए ताकि सभी को तदा तुले कि अलो वेरा हमारे लिए कितनों प्योगी है